अधर प्रिंसेस कैसे हैं आप सब लोग आज साया मेरी रसोई में हम लोग चाय बनाएंगे एक अलक तरह से यह मेरी पापा बनाया करते थे मैं फटा फट पहले रेस्पी आपको बताती हूँ इस में क्या-क्या चीजश पढ़ेगी यह बता देती हूँ लिए हमने गिलास में पानी लिया है अगर आप गलास पानी लेंगे तो उसकी अधर गलास मिलक लगेगा आधर गलास मिलक यह हमने एक तेजपत्ता काली मिर्च क अजवाइन, मेथि, अद्रक नहीं थी मेरे पास इसलिए मैंने उसकी जगा सौन्ठ लिया, अगर आप सौन्ठ डालेंगे तो अद्रक मधड डालिए और अगर अद्रक डालते हैं तो फिर सौन्ठ मधड डालिए और केसर, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं, यह हम अपनी गैस खोल लेंगे, गैस हमने स्टार्ट कर दी हैं और इसमें हमने पानी डालना है, और मैं क्या करूँगी पानी को उबलने का वेट नहीं करूँगी, इसी में मैं सारे इंग्रीडिस अपने टाल देंगे, और ये इलाइची और काली मिर्च, ये सब हम इसमें देखिये, मेरी पापा ये चाय बहुत पिया करते थे, तो मेरी मम्मी बहुत डाड़ती थी, कहती थी कि ये चाय है कि मसाले का काड़ा पी रही है, तो कि मेरी मम्मी चाय नहीं पीती थी, वो बच्पन में हम लोग भी चाय नहीं पीते थे, अब मेरी पापा नहीं है इस दुनिया में, तो अब मैंने चाई पीना सीख लिया है और अब आज मेरा बहुत मन भी उदास था थोड़ी तकावड मैसुस हो रही थी तो पापा बोलते हैं कि यह वली चाई पीने से तुरंट एकदम एनर्जी रसी आ जाती है हैं जो भी आपको थोड़ा फीलिंग होती है कि डलनस लग रही है वो आपकी खतम हो जाएगी तो गाइड़ इसको हम पहले और हमने केसर भी डाली है यह देखें मैं केसर आपको बताना भूल गई हूं यह हमने केसर भी डाली है अब इस पाणी जब ये ऐधा हो जाएगा तब इसमें दूद मिलाएंगे और आज गाइड मन इतना उदास है क्वीश मेरां तो मैं जब किचन में होती हूँ, नो कभी उदास होती हूँ या फिर कभी बहुत खुश होती हूँ तो मैं साथ में गाना गालेती हूँ जसे documenting बात्रूम में सिंगर होती हैं तो मैं बोल सकती हूं कि मैं थोड़ा किजन-सिंगर बी हो और मैं आप लोगों से भी बोलूंगी कभी भी आपको आने का मने को डांस करने का मनों अपर यह म resemblk कि हमें नहीं आता बिन्दास करिए कोई दिचकत नहीं है नहीं आता परफेक्ट कोई नहीं है हमारा ये पैशन है बस की हां मतलब करना है हमको हमको अच्छा लगता है तो कर लीजिए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इतना मत सोचिए कि नहीं मेरी आवाज नहीं अच्छी है अरे घर में जब कोई नहीं होता है कुई आप दोर को बंद करिए अराम से फुल स्पीड में गई है कोई प्रॉब्लम नहीं है देखियो क्विंस हमारा पानी जो है वो उबल चुका है अब मैं यहां पर आपको सजेशन है कि यह दूंगी या तो आप इस पानी में ही मिल्क एड कर लीजे और अभी आज जो मैंने इसमें जितना भी लिया है समान इलाइची वेरा जो कुछ भी यह दो कप चाय के लिए था तो आप उस हिसाब से ही करिएगा और अगर आप इसको लीकर बना के रखना चाहें तो भी आप रख सकते हैं जो भीना दूद के पीना चाहें तो आप बिना दूद के भी इसको पीशकते यह ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है लेकिन मुझे थोड़ा चाय का मन था तो इस कर दिया है आप देखिए इस पर बहुत अच्छा कलर आ गया है ये देखिए बिना चाय-पत्ति के भी तो आप यकीन माने जब आप पी के देखेंगे तो सच में आप बोलेंगे जसे चाय-पत्ति से के एसिडिटी हो जाती है और इससे वह प्रोब्लम आपको नहीं होगी तो इसमें एक उबाल हम अभी और ले लेते हैं यह देखिए यह अपनी उबल के तयार है देखा क्विन्स मैंने कैसे अपना जी भी हलका कर लिया गा के दो चार आशू भी टपका लिये और बात शेयर भी हो गई मन हलका होगे यह सोचके कि चलो मेरे साथ मेरे मतलब किसी ने शेयर किया और अगर आपको वैसे तो मैं यह सजेशन दूँगी कि आप विदाउट चाय पत्ती इसको पी लीजे ऐसे डिटी नहीं होगी लेकिन अगर किसी को चाय पत्ती की बहुत आदत ही है कि नहीं हमें तो आप इसमें बिल्कुल थोड़ी सी चाय पत्ती एड़ कर लीजे तो आपको एकदम मज़ा आजगा देखे मैं इसमें चाय पत्ती भी एड़ करके आपको दिखा देती हूँ कि देखे विना चाय पत्ती के तो यह है और बस इसी टाइम पर आप क्या करिए जब आपको चाय जिसको बिना चाय पत्ती की पीनी आपने निकाल दी अब आपको चाय पत्ती पीनी है थोड़ी सी तो यह देखिए हाफ स्टेबिल स्पून से भी कम हमने के मेरा बहुत चोटा ही चमबच है उससे हमने डाल दी यह देखिए बास अब इसको एक उबाल और ले ले दीजे यह भीलकुल अपनी चाय एकदम तयार है इसको आप राजसी चाय भी बहुत सकते हैं अभी हम इसकी प्लेटिंग करके दिखातेयां इसको हम उबल गई है कप में पलट यह चलिए तैसको यह देखित आप मैं इसको ने Olavyn करे करके दिखाती हो आप यकीन मानिए यह चाय आप जरूर ट्राइ करिएगा बहुत ही पसंद आएगी और मैं जब थकी होई होती हूं तो मैं थोड़ा ज्यादा चाय पीना पसंद करती हूं तो यह पूरी जो दो कप चाय हमारी बनी है यह पूरी मेरे ही पेट में जाने वाली है यह देखिए गाइड आईए क्वीन्स कोर मेरे साथ इंजॉय कर रहा है इस चाय को पसंद आए तो लाइक करिए सस्क्राइब करिए ओल दे बेस्ट थैंक यू टेक सेफ कियर बाई